आइए आपको हम एक अच्छी जड़ी बूटी दिखा रहे हैं, वृक्ष है जो कि बहुत ही बढ़िया और आपके शरीर के लिए और आपके अंग अंग के लिए अति उत्तम, जिसको हम कहते हैं शीशम, हम अपने क्षेत्र में कहते हैं। तो ये महाराज जी के पीछे जो है दिखाएं महाराज जी इनको, ये शीशम का पेड़।
शीशम ससाई, ये शीशम ये शीशम का पेड़ है, इसको सिसई भी कहते हैं।
तो अब देखो इसको सिरसई भी कहते हैं देहाती भाषा में, और शीशम का पेड़। आप इनकी पत्ती वगैरह देख लीजिए, पहचान लीजिए। ये जगह जगह मिल जाता है, अधिकतर रोडों के किनारे हो, बाग बगीचों में हो, तो ये पेड़ मिल जाते हैं। ये देखिए बड़े बड़े पेड़, ये ऊपर को दिखाएं भैया, ये बड़े बड़े पेड़। तो इनकी पत्ती का जूस बना करके पीजिए, बना करके आप ले सकते हैं। आप इसकी दातून करिए, अगर दातून करते हैं तो बहुत बढ़िया ही आपको जो है दांत मजबूत आपके रहेंगे। तो इसलिए हम कह रहे हैं कि आप इसका प्रयोग जरूर करें। और ये आपके जो है शरीर के जलन की कम, अगर शरीर में कहीं भी आपके जलन है तो उसको दूर करेगा। अगर आपके पेट में जलन हो रही है तो दूर करेगा। अगर आंखों की कोई बीमारी है तो आप इसकी पत्ती का काढ़ा बना करके पीते हैं तो आपकी आंखों की जलन को दूर करेगा और आंखों की रोशनी को बढ़ाएगा। बुखार में ये जो है बहुत बढ़िया रामबाण इलाज है इसका। इनीमिया इनीमिया भी आपका ये जो है सही करेगा। और कई रोग, मूत्र रोग है, अगर किसी का रुक रुक करके पेशाब करने में आता है तो वो भी सही हो जाएगा अगर इसकी पत्ती को आप खाते हैं। और कुछ इसके नुकसान भी है साथ में, ऐसा नहीं है कि जड़ी बूटी है तो उसके फायदे ही फायदे हैं, तो कुछ इसके नुकसान भी हैं। इसको कभी भी गर्भवती महिला जो है उसका इसका इस्तेमाल ना करे, गर्भवती महिला को नहीं खा इसका खाना पीना चाहिए। और इसको पीरियड के दौरान में महिलाएं इसका इस्तेमाल ना करें बिल्कुल। पीरियड के दौरान में दूध पिलाने वाली महिलाएं ये सब नहीं करना चाहिए। बाकी इसका कोई नुकसान नहीं है, इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है। बढ़िया दवा है, दवा का दवा है, पेड़ का पेड़ है। आप जो है इसका जड़ तो जड़ की जरूरत नहीं पड़ती है, पर पेड़ की छाल को और पेड़ के पत्ते की, पेड़ की टहनी को पतली वाली का, इनका प्रयोग करें और अपना जो है खाएं और मस्त रहें। और बाकी जो है भाई जी यही है सब, यही सब फायदे हैं।
हम्म।
तो इसलिए इसका प्रयोग करें। और अगर हमारी वीडियो आपको पसंद आई हो तो इसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ऑन कर लें, जिससे कि आपको जड़ी बूटी संबंधी वीडियो जो भी हम बनाएंगे सबसे पहले आपको देखने को मिलेगा। जय हिंद, वंदे मातरम।